दिल्ली में दिवाली से पहले ही pollution से हालात बिगड़ गए हैं। Pollution की मार से बचने के लिए लोगों ने मास्क लगाना शुरू कर दिया है। आंखों में जलन और सांस लेने में दिक्कत की शिकायत लेकर लोग अस्पताल पहुंच रहे हैं। दम घुटने वाली हवा में सांस लेना अब मुश्किल होता जा रहा है। प्रदूषण को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली सरकार की ओर से इंजन बंद और रेड लाइट ऑन अभियान की शुरुआत की गई। पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि दिल्ली में प्रदूषण खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है। इसको रोकने के लिए 26 अक्टूबर से इंजन बंद और रेड लाइट ऑन अभियान की शुरुआत आईटीओ से की जाएगी। प्रदूषण की रोकथाम के लिए सरकार की ओर से कई कड़े कदम उठाए जा रहे हैं। साथ ही वाहनों का प्रदूषण सर्टिफिकेट जांच के लिए अभियान चलाए जा रहे हैं।
प्रतिबंध और कार्रवाई से कुछ सर्विसेज को छूट दी जा रही है, जिसमें रेलवे, रेलवे स्टेशनों पर, अस्पताल, जीवन रक्षक सामान एवं दवाइयाँ बनाने वाली कंपनियों को, मेट्रो तथा मेट्रो स्टेशनों, एयरपोर्ट, इंटरनेशनल अंतर्राज्यीय जो बस स्टेशंस हैं, sewage treatment plant, water pumping station, राष्ट्रीय सुरक्षा एवं महत्व से जुड़े प्रोजेक्ट, टेलीकम्युनिकेशन और डाटा सर्विसेज से जुड़े जितने भी अत्यंत आवश्यक संस्थान हैं, वहाँ पर इनको अभी जो है वो छूट दी जा रही है। सीएक्यूएम का जो डायरेक्शन है उसके अनुसार ये अनुमति जो है उनको इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक होगी।
दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण के मुद्दे पर आप और बीजेपी में बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। एक तरफ दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने सीएम केजरीवाल को चिट्ठी लिखकर डीपीसीसी चेयरमैन अश्विनी कुमार को सस्पेंड करने की मांग की है, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी ने इस पर चुटकी लेते हुए कहा कि अरविंद केजरीवाल दिल्ली के प्रदूषण के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन को भी जिम्मेदार ठहरा सकते हैं।
रोड डस्ट से होता है, कोई कहता है वेहिकुलर pollution से होता है, कोई कहता है पराली जलने से होता है, लेकिन कोई भी आधिकारिक डेटा मौजूद नहीं है जो ये बता पाता है।
वहीं इस पर आतिशी का कहना है कि दिल्ली में प्रदूषण लगातार कैसे बढ़ता जा रहा है, इसका पता नहीं चल पा रहा है। सरकार प्रदूषण को कम करने के लिए कई कड़े कदम उठा रही है।
रोड डस्ट से होता है, कोई कहता है वेहिकुलर pollution से होता है, कोई कहता है पराली जलने से होता है, लेकिन कोई भी आधिकारिक डेटा मौजूद नहीं है जो ये बता पाता है कि कितना pollution कौन से सोर्स से होता है। इससे समस्या क्या आती है? इससे समस्या ये आती है कि कोई भी पॉलिसी बनाई नहीं जा सकती इस pollution को कम करने के लिए जब तक सरकार को पता ही नहीं है कि कौन सा pollution का सोर्स कितना कंट्रीब्यूशन कर रहा है।
जिसके बाद वीरेंद्र सचदेवा ने ट्वीट करते हुए केजरीवाल सरकार को घेरा। ट्वीट में लिखा कि प्रदूषण के कारणों की पहचान करने या प्रदूषण को नियंत्रण करने में विफल होने के बाद दिल्ली सरकार अधिकारियों पर आरोप लगाने के अपने पुराने खेल पर वापस आ गई है।
दशहरा पर दिल्ली एनसीआर में पुतला दहनों और पराली जलाए जाने की घटनाओं के चलते हवा की गुणवत्ता और खराब होने की उम्मीद जताई जा रही है। पंजाब में 23 अक्टूबर को इस सीजन में पराली जलाने का रिकॉर्ड टूट गया। वहां से 330 ऐसी घटनाएं सामने आई है। इन सब का असर दिल्ली एनसीआर की हवा पर अगले दो तीन दिन में देखने को मिल सकता है।